अगर ये लड़ाई जल्बी से खतम नहीं की और इनकी बाते नहीं मानी गई तो ये बहुत दूर तक जाएगी और जैसे किसानों के मामले में माफी मांग के कानून वापस करने पड़े इसी तरह से माफी मांग के इन बच्चीयों की मान माननी पड़ेंगे जिस से लड़ रहे हो उसके बारे में जान लो कि लड़ किस से रहे हो ये भी जान लो ये किन की बेटिया हैं और ये बच्चीयों के साथ जो इन्याय कर रहे हैं ये सर पर चड़ के बोलेगा ये जब कावों में जाएंगे इस सब जगे लोग इनसे पूछेंगे कि उन बच्चियों का क्या कर रहे हो इन पे कोई जवाब ने होगा इसलिए में जो भी बीजेपी से जुड़े हुई लोग हैं उनसे कहना चाहता हूं कि अपनी जान बचानी है तो अभी से दवाब डालो कि इन बच्चियों के सवाल को मान ले इनकी माई को मान ले इनका अपमान ना करें मैंने देखा रात में जब ये बाड़िश में वो अपने लिए तखते मंगवारी थी तब इनके साथ पुलिस का जो व्यवार था वो भो शर्म नाक थे लेकिन यहां तो सब प्रिशाशन में समझ शर्म खतम हो चुकी है सरकारों में तो हुई चुकी है लेकिन जनता में अभी बची हुई अगर ये लड़ाई जल्दी से खतम नहीं की और इनकी बातें नहीं मानी गई तो ये बहुत दूर तक जाएगी और जैसे किसानों के मामले में माफी मांग के कानून वापस करने पड़े इसी तरह से माफी मांग के इन बच्चीयों की मांग माननी पड़ेंगी अभी तो मैं तो कोई राजमितिक बात करना नहीं चाहता हूँ मैं जब प्रणान मंत्री जी से मिलने गया किसानों के मामले पे और मैंने उन्हें कहा साथ ये छे महिले से पड़े है इनसे अब तक बात नहीं हुई है कुछ बातचीत हो जाए इनको कुछ ले दे के निप्ता जीजिए तो बुदे चले जाएंगे सत्वाग क्यों फिकर करते हो मुझे गुस्सा आया मैंने कहा साथ इनको जानते नहीं हुआ जिस से लड़ रहे हो उसके बारे में जान लो कि लड़ किस से रहे ये भी जान लो ये किन की बेटिया है मैंने कहा कि ये जो सिख लोग हैं ये तीन सो साल नहीं भूनते हैं इनके गुरू ने अपने चार साहबजाबे कटवा दिये थे लेकिन समझवता नहीं किया था ये ऐसे ही नहीं जाएंगे और हमारे वाले तो अकबर की कबर खोड लाए थे ये तो अधियों बहुं कि और हमारे रहे थे जाता है तो इन बच्चियों का भी ड्यने जान लेना चाइए सरकार को किन को सता रहे हों किन को दुखी कर रहे हो इनके साथ वो लोग हैं जो कितनी दूर तक चले जाएंगे और आपको बरबाद कर देंगे मैं यही प्रार्थना करूंगा कि इनको सद्वुद्धी आए और यह जल्दी से जल्दी इनकी मांग मांगे अभी मैं जब यह मैडल जीत के आती है